Hello students, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने चैप्टर नंबर वन complete कर लिया था, उसके क्वेश्चन आंसर आज हम करेंगे चैप्टर नंबर टू। तो आप लोगों ने चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ लिया था, मैंने आप लोगों को रीडिंग भी करवा दी थी, तो वहाँ पर भी आपको बहुत सारी चीजें समझ में आई होंगी। अब बारी आती है इन क्वेश्चन को सॉल्व करने की, तो चलिए देखते हैं आप लोग कितने क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा, और जिन बच्चों ने सब्सक्राइब कर रखा है तो उनको जो है बेल बटन पर प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके, क्योंकि कई बच्चे बोलते हैं कि मैम हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता है, आप लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं लेकिन बेल बटन पर प्रेस नहीं करते हैं, और जब तक वहाँ पर प्रेस नहीं करोगे आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आएगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, किस क्षेत्र का उल्लेख ऋग्वेद, रामायण, महाभारत, चरक संहिता, बृहद संहिता में मिलता है? तो किस प्रदेश का उल्लेख ऋग्वेद, रामायण, महाभारत, चरक संहिता, बृहद संहिता में मिलता है? जिसका आंसर है मरु प्रदेश का उल्लेख हमें ऋग्वेद, रामायण, महाभारत, चरक संहिता, बृहद संहिता में मिलता है। नेक्स्ट है, प्राचीन मरु प्रदेश का विस्तार वर्तमान किस जिले में है? प्राचीन मरु प्रदेश का विस्तार वर्तमान में किस जिले में है? तो हम जानते हैं कि जो बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर, गंगानगर, चूरू और नागौर जितने भी जिले आ रहे हैं ये सभी मरु प्रदेश को बताते हैं। ठीक है, याद रखना है बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर, गंगानगर, चूरू और नागौर। जांगल प्रदेश की राजधानी का क्या नाम था? जांगल प्रदेश की राजधानी का क्या नाम था? तो इसका नाम था अहिछत्रपुर, जो वर्तमान में नागौर के नाम से जाना जाता है। जांगल प्रदेश में कौन-कौन से जिले आते हैं? जांगल प्रदेश में कौन-कौन से जिले आते हैं? तो देखिए बीकानेर, नागौर और जोधपुर का कुछ भाग यह जांगल प्रदेश में आता है। एक बच्चा बोल रहा था कि मैम क्वेश्चन जो है वो इतने आसान हैं। आसान नहीं है, बल्कि आप लोगों को मैंने इतना पढ़ा दिया है, इतनी चीजें समझा दी हैं कि ये चीज आपको आसान लगने लगी है। नेक्स्ट देखिए, यादव वंश के बलराम व श्री कृष्ण द्वारिका जाते समय किस क्षेत्र से होकर गुजरे थे? यादव वंश के बलराम व श्री कृष्ण द्वारिका जाते समय किस क्षेत्र से होकर गुजरे थे? तो वह जांगल क्षेत्र से होकर गुजरे थे। ठीक है, कहाँ से होकर गुजरे थे? बीकानेर, नागौर और जोधपुर से होकर गुजरे थे।
किस जनपद की राजधानी महाभारत काल में विराट नगर थी और उस जनपद का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है? बहुत बार ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही आंसर है मत्स्य जनपद, जो वर्तमान में जयपुर और अलवर का जो हिस्सा है वह उस वक्त मत्स्य जनपद में आता था। तो मत्स्य जनपद की राजधानी को महाभारत काल में क्या थी? विराट नगर थी। और इस जनपद का उल्लेख हमें कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। सूरसेन जनपद में कौन कौन से जिले आते हैं? सूरसेन जनपद में कौन कौन से जिले आते हैं? तो इसमें भरतपुर, धौलपुर और करौली, भरतपुर, धौलपुर और करौली, ये तीनों ही जिले आते हैं। सूरसेन जनपद की राजधानी क्या थी? सूरसेन जनपद की राजधानी क्या थी? तो इसकी राजधानी थी मथुरा। अगला देखिए, आर्यों का आरंभिक जनतंत्र कौन सा था? आर्यों का आरंभिक जनतंत्र कौन सा था? तो मत्स्य जनपद जो है वह आर्यों का आरंभिक जनतंत्र था। नेक्स्ट है, मत्स्य जनपद का वर्णन किस यात्री ने किया? मत्स्य जनपद का वर्णन किस यात्री ने किया? चीनी यात्री युआन चांग ने, ठीक है, या फिर कहीं पर लिखा होगा हुएनसांग। किस यूनानी लेखक ने सूरसेन का उल्लेख किया? किस यूनानी लेखक ने सूरसेन का उल्लेख किया? तो यूनानी लेखक सिकंदर ने सूरसेन का उल्लेख किया। नेक्स्ट देखिए, कौन सी प्रशस्ति में सूरसेन नामक राजवंश की जानकारी प्राप्त होती है? कौन सी प्रशस्ति में सूरसेन नामक राजवंश की जानकारी प्राप्त होती है? तो वह है बयाना प्रशस्ति। बयाना प्रशस्ति में हमें सूरसेन नामक राजवंश की जानकारी मिलती है। सिकंदर के आक्रमण के समय पंजाब से कौन सी जातियां राजस्थान में आकर बसी थी? जब सिकंदर ने आक्रमण किया था तो उस समय पंजाब से जो जातियां आई थी उनका नाम था मालव, शिवी और अर्जुनायन। ये राजस्थान में आकर बसी। नेक्स्ट है, वर्तमान में राजस्थान के कौन से क्षेत्र पर शिवी जाति ने आधिपत्य स्थापित किया? वर्तमान में राजस्थान के कौन से क्षेत्र पर शिवी जाति ने आधिपत्य किया? तो ये जातियां जो थी वो बाहर से आई थी, तो शिवी जाति ने आधिपत्य किया उदयपुर का पूर्वी, पश्चिमी और उत्तर के क्षेत्र पर अधिकार। शिवी जनपद की राजधानी कौन सी थी? शिवी जनपद की राजधानी कौन सी थी? तो इसका सही आंसर है माध्यमिका या मच्छमिका। दोनों ही याद रखने हैं, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। शिवी जनपद की राजधानी कौन सी थी? माध्यमिका या मच्छमिका इसकी राजधानी थी। और सूरसेन जनपद की राजधानी क्या रही? मथुरा रही। वहीं पर जांगल प्रदेश की राजधानी अहिछत्रपुर रही।
माध्यमिका के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? मच्छमिका या माध्यमिका, इसके अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? यह चित्तौड़ के पास नगरी गाँव से प्राप्त हुए। चित्तौड़ के पास नगरी गाँव से प्राप्त हुए। चित्तौड़ के क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? चित्तौड़ के क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मेवाड़, मेदपाट तथा प्रागवाट के नाम से जाना जाता है। राजस्थान के भरतपुर अलवर क्षेत्र में किस जाति ने आधिपत्य स्थापित किया? भरतपुर और अलवर क्षेत्र में किस जाति ने आधिपत्य स्थापित किया? अभी हमने क्या पढ़ा था कि उदयपुर के आसपास के भाग में जो शिवी जाति थी उसने अपना आधिपत्य स्थापित किया था। वहीं पर पूर्वी राजस्थान में अर्जुनायन जाति जो थी इसने अपना आधिपत्य स्थापित किया भरतपुर और अलवर क्षेत्र में। मालवों की शक्ति का केंद्र कौन सा स्थान था? मालवों की शक्ति का केंद्र कौन सा स्थान था? जयपुर के निकट नगर या टोंक, ठीक है, जयपुर के निकट नगर जो है टोंक, वहाँ पर मालवों ने अपनी शक्ति का केंद्र बनाया था। तो हमने तीन जातियाँ पढ़ी जो कि पंजाब से आई थी, राजस्थान में आकर बसी थी। तो हमने देखा कि शिवी जाति जो कि उदयपुर के आसपास के क्षेत्र में आकर बस गई थी। वहीं हमने देखा कि अर्जुनायन जो है वह पूर्वी राजस्थान भरतपुर अलवर में आकर बसी और मालवा मालवों की जो शक्ति का केंद्र था उन्होंने जयपुर के आसपास रखा। मालवों की विजय का यूप अभिलेख कहाँ स्थित है? मालवों की विजय का यूप अभिलेख कहाँ स्थित है? यह नांदसा भीलवाड़ा में स्थित है। किसके आक्रमण से जनपद व्यवस्था समाप्त हो गई थी? किसके आक्रमण से जनपद व्यवस्था समाप्त हो गई थी? पांचवी सदी में जब हूण आए तो उनके आक्रमण से जनपद व्यवस्था समाप्त हो गई। जनपदों के पतन का वर्णन हमें कहाँ से मिलता है? जनपदों के पतन का वर्णन हमें कहाँ से मिलता है? तो इसका वर्णन हमें बृहद संहिता ग्रंथ से मिलता है। जनपद की समाप्ति के बाद सभी क्षेत्र किन नामों से जाने, जाना जाने लगे? जनपद समाप्त हो गए, उसके बाद इन्हें हम जानने लगे मेवाड़, बागड़, मारवाड़, हाड़ौती, डूडाड़ और मेवात। नेक्स्ट है, प्राचीन शिवी जनपद का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? प्राचीन शिवी जनपद का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? तो यह मेवाड़ क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, जिसमें आते हैं वर्तमान के उदयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, राजसमंद और भीलवाड़ा।
मेवाड़ की कुल कितनी राजधानी रही? तो समय समय पर मेवाड़ की राजधानी बदली। मेवाड़ की कुल राजधानी रही सात, नागदा, आहड़, कल्याणपुर, चित्तौड़, चावंड और उदयपुर। तो आज हम 25 क्वेश्चन तक ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो इसका सेकंड पार्ट आएगा और यह सेकंड चैप्टर आपका complete हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो को बार बार देखना है जिससे आपको ये चीजें याद होती रहे। जिन बच्चों ने कोर्स लिया है तो उनको इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। इसके अलावा देखिए rbsc की बुक्स की जो पीडीएफ फाइल है वो भी आप लोगों को मिलेगी जिन बच्चों ने कोर्स लिया है, ताकि आपका जो सेकंड paper है sst का, जिसमें आपका इतिहास, भूगोल और राजनीति विज्ञान आता है, तो वहां पर आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो इतना जानिए कि कोर्स लेने से आपको जो है प्रॉफिट ही हुआ है, ये आपको आगे चल के पता चलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.